वहाँ नौर्थ इस डिस्टिक में जिसमें में गोखिलपुरी, मौचपुर और बजनपुरा, क्रावल नगर इन एरियाज में कल कुछ कॉल आई थी और कुछ इंसीनेंट्स भी हुए थे और इस पे हमारे पुलिस की डप्लॉइमेंट थी और जैसे जैसे हमारे पास इंफोर वहाँ पे कुछ पर्टेस्टर्स और उनके जो एंटी थे ग्रूप्स उनमें कई जगा पे क्लैश हुई और वहाँ हमने फोर्स भेजके सिचुएशन को कंट्रोल किया पहले मैं यह बताना चाहूँगा कि अभी जो एरियाज हैं नॉर्थीस्ट के एरियाज हैं सिचुएशन पूरी कंट्रोल में है लेकिन कई जगा पे जो स्ट्रे इंसिडेंट्स हैं वो हो रहे हैं और पुलिस उसको रिस्पॉंड कर रही है इसी दुरान हमारे 56 पुलिस प आईपियस ऑफिसर्स हैं उनको चोट आई डीसीपी शादरा को भी हैड इंजरी है अंडर अब्जरवेशन है और बाकी 56 पुलिस परसनल्स को चोट हैं और इसके साथ साथ एक सो 56 56 इसके लावा 130 जो पुलिक परसनल्स हैं उनको चोट हैं उनको भी हॉस्पिटल में शिफ् अगया पहले मैं यह बताना चाहूंगा के नौर्थ इस स्थिक में सफिशन्ट फॉर सड़े की गई हैं और कुछ किम्ट्रव समय यह खपर थी कर जो फोर्स उसकी कमी लावा सब्सेंट करते हैं इसको बखनदन करते हैं सफिशन्ट फॉर्स की गई है उसके इलावा Grαν Research है mixed population है और कुछ जगा पे incidents हुए है जैसे जब तक पुलिस ने respond किया उससे पहले कुछ anti-social elements ने कुछ incidents किये लेकिन पुलिस उनको respond कर रही है कल भी respond किया और आज भी उनको हम respond कर रहे हैं इसके लावा जो डैली पुलिस है हमारे पास paramilitary में CRPF है RAF है SSB है तमाम paramilitary forces हमें जो मिली हैं उसको deploy किया गया है डैली पुलिस ने अपने additional resources को mobilize किया हुआ है जितनी भी हमारी units हैं जैसे crime branch और बाकी units हैं डैली पुलिस की वहाँ से भी maximum resources को mobilization किया हुआ है senior officers special cp rank के officers situation को monitor कर रहे हैं control room में तमाम senior officers monitor कर रहे हैं ground पे तमाम senior officers है patrolling की जा रही है और area को dominate किया जा रहे है अभी भी जो हमने कल जैसे incident हुआ है उसके बाद डैली पुलिस ने 144 section impose किया हुआ है और तमाम जनता को मैं appeal करना चाहूंगा कि शान्ती बनाए रखें और सहयोग करें कुछ rumors चल रहे हैं आप rumors पे ना जाए 144 के बावजूद भी कुछ यगा कुछ में ना ले और आज भी जैसे incidents हुए है उसको हम tackle भी कर रहे हैं और strong action ले रहे हैं लेकिन इसके साथ साथ अब मैं strong message भी देना चाहूंगा जितने भी तमाम मिस्क्रिंट्स हैं एंटी social elements हैं उनके खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी और इसके साथ साथ अभी तक हमने 11 FIR दर्ज की है कुछ हमने detain भी किया है और भी जादा हम अब detain करेंगे situation अभी under control है जैसे आपको मैंने बताया कि कुछ जो गलियों हैं वहाँ कोई भी अगर incident होती है तो पुलिस उसी समय response कर रही है और इसके अलावा जो हमारे पास drones की भी हम help कर ले रहे हैं ड्रोन से भी हम निगरानी कर रहे हैं आपने देखा होगा कि जो पत्थरबाजी की है काफी लोगों ने शतों से पत्थरबाजी की है अपने गर की शत से की है उस पे भी हमने नज़र रखी हुई है cctv से हम इनकी recording भी चेक कर रहे ह और इसके लावा ड्रोन की मदद से पूरा जो एरिया है उसको dominate किया हुआ है अभी situation control में है और हमारे तमाम senior officers इसको monitor कर रहे हैं sufficient force deploy की गई है और इसी तरह हम इसको check रखें